Hello students, welcome to Genius Mentors. हम कर रहे थे बेटा चैप्टर वन जिसका नाम है Crop Production and Management, है ना। चैप्टर हमने कवर कर लिया। क्या पढ़ा था हमने कि क्रॉप्स क्या हैं, उसका प्रोडक्शन कैसे हुआ, उसका मैनेजमेंट कैसे किया, यानी कुछ प्रैक्टिसेस हम फॉलो करते हैं जिसकी वजह से हम क्या कर, जो हमारे प्रोडक्शन में हेल्प करती हैं। ठीक है, ये था आपका चैप्टर, यानी फूड फ्रॉम प्लांट्स मिला। और फिर उसके बाद हमने देखा था कि फूड फ्रॉम एनिमल्स भी मिलता है हमें। वो क्या हो सकते हैं, मिल्क हो सकता है, एग हो सकता है, बाकी प्रोटीन्स जैसे मीट वगैरह आप लेते हैं तो वो सब। ठीक है, तो अब हम करेंगे इसके कीवर्ड्स। तो चलिए देखते हैं वो कीवर्ड्स क्या हैं जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, यानी आपके वन या टू मार्क में कीवर्ड्स आते हैं ना, तो आप उनको कैसे डिफाइन करोगे शॉर्ट टर्म में। फर्स्ट आपका एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस, मतलब एग्रीकल्चर करने के लिए यानी क्रॉप को उगाने के लिए जो प्रैक्टिस आप फॉलो करेंगे, कहने का मतलब है जो भी टास्क आप परफॉर्म करेंगे उनको हम क्या बोलेंगे, एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस। तो कैसे डिफाइन करेंगे, the various task performed by a farmer to produce a good crop, मतलब अच्छी क्रॉप के लिए जो भी फार, फार्मर जो भी प्रैक्टिस फॉलो करता है, जो भी टास्क परफॉर्म करता है, उसे हम क्या बोलेंगे, एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस। ठीक है, क्या है वो, जैसे हमने सोइल को प्रिपेयर किया था, उसके बाद sowing, then adding manure and fertilizers, irrigation किया था, देन अगर पानी देने से कुछ और क्रॉप ग्रो कर गई, मतलब अनवांटेड प्लांट ग्रो कर गए तो वीड्स हुए, उसको कैसे हम हटाएंगे, देन क्रॉप मैच्योर हो गई तो हार्वेस्टिंग कर ली, फिर उसकी थ्रेसिंग की, यानी ये आपका स्ट्रो रह गया, भूसा अलग से रह गया और आपके ग्रेन्स अलग हो गए, और देन हम फाइनली हमने उनको स्टोर कर लिया। ठीक है, तो ये थी आपकी एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस। क्लियर है? तो चलिए आगे देखते हैं और क्या कीवर्ड्स हो सकते हैं। <coughs> एनिमल हस्बेंड्री। एनिमल हस्बेंड्री क्या होता है, मतलब एनिमल को हम रेयर करते हैं। कब रेयर करते हैं, यानी जब हमें उनसे कोई फायदा हो रहा हो और हम उनकी प्रॉपर केयर करेंगे, जो हमें कुछ ना कुछ देंगे। क्या दे रहे हैं यहाँ पे, हम क्या पढ़ रहे हैं, Crop Production and Management, मतलब एनिमल क्या देंगे हमें, फूड देंगे यहाँ पे। ठीक है, तो food is also obtained from animal, खाना हमें एनिमल से भी मिलता है, और इसकी वजह से अगर हम क्या करते हैं, for which animals are reared, तो जिसकी वजह से हमें एनिमल को पालते हैं, तो इस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, एनिमल हस्बेंड्री। क्या बोलते हैं, एनिमल हस्बेंड्री। जैसे आपको चिकन्स क्या देते हैं, जो मुर्गियां हैं, ठीक है, उनसे क्या मिलेंगे हमें, एग।
या फिर चिकन से आप चिकन भी बना के खा सकते हैं, है ना। बीज से हमें क्या मिलेगा? हनी, जैसे हनी बीज हो गई, ठीक है, ये रहा हनी आपका और ये रही बीज। क्लियर? देन काउज से हमें क्या मिलेगा? गाय से क्या मिलता है आपको? दूध मिलता है, ठीक है, मिल्क, ये रही आपकी गाय, या फिर जो बकरी है उससे भी क्या मिल सकता है आपको? दूध मिल सकता है, या भैंस, जो भी मान लो आप। ये पिग से हमें क्या मिलता है? पिग्स, पिग से हमें मिलता है पोर्क, यानी क्या मिलेगा हमें पिग से? मीट, ठीक है। तो इस तरीके से फूड फ्रॉम एनिमल्स हम ऑब्टेन्ड कर, ठीक है। <coughs> चलिए आगे देखते हैं क्रॉप क्या है। हमारे चैप्टर का नाम ही यही था, crop production and management. Crop क्या होता है कि अगर हमने सेम काइंड के प्लांट ग्रो कर लिए किसी फील्ड पे, ठीक है, ऑन लार्ज स्केल, एक बड़ी मात्रा में अगर हम ग्रो करते हैं, क्यों करते हैं बड़ी मात्रा में? क्योंकि हमारी पॉपुलेशन बहुत ज्यादा है, खाना तो सभी को चाहिए, ठीक है। टू ऑब्टेन फूड्स लाइक, कौन कौन सा फूड मिलेगा हमें? सीरियल्स, जैसे अनाज मिलते हैं, ठीक है, गेहूं हो गया, चावल हो गए, मेज हो गया, मक्की हो गई, ठीक है, पल्सेस, वेजिटेबल्स, फ्रूट्स, यानी किसी न किसी फॉर्म में हमें प्लांट से क्या मिल रहा है? फूड मिल रहा है। तो जब हम उन प्लांट्स को, एक ही टाइप के प्लांट को ग्रो करेंगे लार्ज स्केल पे, तो उसे हम क्या बोलेंगे? क्रॉप, ठीक है। तो ये है, जैसे यहाँ पे वीट है, क्रॉप ऑफ वीट का मतलब क्या हुआ कि इस पूरे खेत में सारे के सारे प्लांट किसके होंगे? वीट के, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं फर्टिलाइजर्स क्या होते हैं। हमने ना क्रॉप की ग्रोथ के लिए हमने कुछ सब्सटेंस उसमें ऐड किए थे, कुछ सब्सटेंस ऐसे थे जो हमें नेचर से प्राप्त हो गए थे और कुछ ऐसे थे जो हमने केमिकली प्रिपेयर किए थे। तो यानी वो केमिकल सब्सटेंस या वो सोल्ट, तो फर्टिलाइजर क्या होता है? A salt containing the necessary plant nutrients. और नेसेसरी प्लांट न्यूट्रिएंट कौन से हो सकते हैं? जैसे नाइट्रोजन हो गया, जिससे प्लांट प्रोटीन वगैरह बनाएगा, फास्फोरस हो गया, पोटेशियम हो गया, ये सारे के सारे क्या हैं? प्लांट जो है न्यूट्रिएंट की फॉर्म में लेता है, जिससे कोई ना कोई कंपाउंड तैयार करता है। जैसे हम अपने शरीर में क्या करते हैं, नाइट्रोजन तो हम प्लांट से ले लेंगे प्रोटीन की फॉर्म में भी, फास्फोरस, पोटेशियम, ये सारे क्या करते हैं, जैसे फास्फोरस किसके लिए? हड्डियों के लिए जरूरी होता है, ठीक है। To make the soil more fertile, उस सॉइल को फर्टाइल बनाने के लिए, यानी वो ऐसी हो जाए जो ज्यादा से ज्यादा प्रोडक्शन दे सके, ठीक है। तो उसके लिए क्या चाहिए? न्यूट्रिएंट्स चाहिए। अब वो न्यूट्रिएंट्स हम कैसे ऐड कर रहे हैं? किसी न किसी सब्सटेंस की फॉर्म में ऐड कर रहे हैं। उन सब्सटेंस को हम क्या बोलेंगे या उन सोल्ट्स को हम क्या बोलेंगे? फर्टिलाइजर, जो हमने क्या किए हैं? आर्टिफिशियली प्रिपेयर किए हैं, ठीक है। तो ये है आपके फर्टिलाइजर, जैसे आप देख रहे हो यूरिया वगैरह हम डालते हैं ना प्लांट्स के अंदर। ग्रेनरीज क्या होती है? ये आप देख सकते हैं एक जगह है जिसमें बहुत सारे सैक्स लगे हैं, मतलब बोरे लगे हुए हैं, ठीक है। इन बोरों में क्या कर रखा हमने? अनाज भर रखा है और कितनी अच्छी लाइटनिंग वाइटनिंग है, बहुत अच्छी फैसिलिटी हमने दी है। क्यों कर रखा है इतनी साफ सफाई से? ताकि कोई भी बैक्टीरिया या कोई भी इंसेक्ट या कोई अदर माइक्रोब्स इन पे अटैक ना करे और हमारा अनाज जो है वो बचा रहे, ठीक है, जिसे हम फर्दर यूज में ले सकें। तो ग्रेनरीज क्या होंगी? The places where freshly obtained food grains are stored at large scale, जिसमें हम फ्रेशली ऑब्टेन फूड ग्रेन मतलब जैसे ही हम अपने खेत से ला के अनाज को स्टोर करते हैं, ठीक है, हम खे-, खेत के अंदर अनाज को अलग करते हैं और चैफ को अलग करते हैं, ठीक है, भूसे को अलग कर देते हैं। तो उसके बाद क्या होता है, हम उसको स्टोर करते हैं एक बड़े लेवल पे। उसे स्टोर करने के लिए हम क्या, किसका यूज करते हैं? ग्रेनरीज का, ठीक है। नेक्स्ट है आपका हार्वेस्टिंग। क्या होता है कि जब आपकी फसल पक के तैयार हो जाती है तो हम उसे फील्ड से अलग कर देते हैं। कहने का मतलब होता है या तो हम उसे उखाड़ लेते हैं या उसे काट देते हैं। जैसे ये हाथ से कटाई करी जा रही है, ठीक है। ये आपकी मशीन है जिसको हम हार्वेस्टर बोलते हैं। हार्वेस्टिंग करेंगे तो क्या होगा? हार्वेस्टर। तो यानी cutting and gathering of matured food crop is called harvesting, ठीक है। उनकी कटिंग या गैदरिंग करना कब? जब वो मैच्योर हो जाए, पक्के तैयार हो जाए, तो उसे हम क्या बोलते हैं? हार्वेस्टिंग। क्लियर है? चलिए आगे देखते हैं। इरिगेशन क्या होता है? मतलब पौधे को क्या चाहिए? पानी। पानी बिना तो जीवन ही नहीं है, है ना। सभी लिविंग ऑर्गेनिज्म को जिंदा रहने के लिए क्या चाहिए? पानी चाहिए, क्योंकि पानी ही सारे न्यूट्रिएंट्स की सप्लाई करता है बॉडी के, ठीक है, चाहे वो प्लांट की बॉडी हो चाहे एनिमल्स की हो। क्लियर? तो supply of water to crops at regular interval, एक रेगुलर इंटरवल के बाद, मतलब हमें कंटिन्यूअस सप्लाई नहीं करनी, तो उस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं? इरिगेशन। क्लियर? जैसे आप ये देख रहे हैं ट्यूबवेल के माध्यम से हम क्या कर रहे हैं? पानी दे रहे हैं। ये फिर हमने कोई मॉडर्न मेथड यूज किया है, ठीक है। ये पानी जैसे आपके पौधों तक पहुंच रहा है इस तरीके से, फ्रोज के अंदर जो रो आप बना देते हैं, ठीक है, उनके अंदर पानी सप्लाई होता है और वो पौधों तक पहुंच जाता है।
ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। खरीफ क्या होती है? खरीफ वो क्रॉप्स होती हैं जो एक प्रॉपर सीजन के अंदर ग्रो की जाती हैं, और वो सीजन कौन सा होगा आपका? वो सीजन होगा आपका रेनी सीजन। और रेनी सीजन इंडिया में कब से कब तक होता है? फ्रॉम जून टू सितंबर। ठीक है, तो हम क्या बोलेंगे, यानी the crop grown in rainy season या crop grown from June to September are known as kharif crops. ठीक है, क्लियर है? खरीफ यानी क्रॉप सीजन हो जाएगा आपका, या खरीफ क्रॉप्स भी बोल सकते हो। तो paddy, maize, millet, soybean, groundnut, cotton, ये सारे के सारे क्या हैं आपके खरीफ क्रॉप्स हैं। ये देख सकते हो आप, ये राइस रहा, पैडी से ही तो मिलता है, शुगर केन रहा, ग्राउंडनट रहा, कॉटन रहा, सोयाबीन, कॉर्न, कॉर्न मतलब मेज, ठीक है। और मिलेट्स क्या होते हैं? ये होते हैं आपके कोर्स ग्रेन्स। कोर्स ग्रेन्स मतलब मोटे अनाज। मोटे अनाज में क्या आते हैं आपके, जैसे बाजरा, जवार, रागी, ये सारे के सारे क्या हैं? कोर्स ग्रेन, मोटे अनाज। ठीक है, मतलब इनके दाने थोड़े मोटे होते हैं, इनको पानी की कम जरूरत पड़ती है। मैन्योर क्या है? मैन्योर क्या है, यानी पहले सोचो हमने कितनी बार कर लिया मैन्योर, बहुत बार। तो मैन्योर कहते ही आपके माइंड में पिक्चर बन जानी चाहिए कि हम एक ऐसी चीज की बात कर रहे हैं जो हमें क्या मिली है, मतलब कुछ ना कुछ अच्छा फायदा दे रही है। तो मैन्योर जो है वो एक सब्सटेंस है। कौन सा सब्सटेंस है? नेचुरल सब्सटेंस है जो मिलता हमें, किससे मिलता है? डीकम्पोजिशन ऑफ एनिमल वेस्ट। जो एनिमल का वेस्ट होता है, जैसे, अ, हमारा एक्सक्रेटा हो गया, यूरिन हो गया, वो सारा एनिमल वेस्ट हुआ। लाइक काउ डंग, जिसे एनिमल्स का गोबर हो गया, फिर ह्यूमन वेस्ट, यूरिन वगैरह, प्लांट रेजिड्यूज, ठीक है, प्लांट के जो बचे हुए रेजिड्यू हैं, जैसे छिलके विलके हो गए या टहनियां हो गई, कुछ भी, फूल पत्ती जो भी मान सकते हैं आप, तो उन सारों का डीकम्पोजिशन मतलब ब्रेकडाउन होने के बाद जो सब्सटेंस हमें मिलता है, <coughs> जो सब्सटेंस हमें मिलता है उसे हम क्या बोलेंगे? मैन्योर। ठीक है, तो ये आप देख सकते हैं ये इस तरीके से तैयार हो जाता है। ठीक है, इस ब्लैक कलर के ऑर्गेनिक सब्सटेंस को हम और क्या बोल सकते हैं? हम ह्यूमस भी बोल सकते हैं, कंपोस्ट भी बोल सकते हैं। ठीक है, तो इसके डिफरेंट डिफरेंट नाम आप दे सकते हो। क्लियर है? चलिए आगे देखते हैं और क्या हो सकता है। प्लो क्या है? प्लो जो है वो एक एग्रीकल्चर का इम्प्लीमेंट है, मतलब एक मशीन है, एक टूल है, एक यंत्र है जो हम किसमें यूज करते हैं, प्लोइंग के लिए यूज करते हैं। ठीक है, तो large agriculture implement which is use for ploughing या टिलिंग। और प्लोइंग क्या थी, यानी हमें क्या करना है, प्रिपरेशन ऑफ सॉइल करना है, उसके अंदर क्या करनी है, प्लोइंग करनी है, मतलब loosening and turning of soil, मतलब हमें क्या करना है, नीचे की मिट्टी ऊपर लानी है और उसको बिल्कुल लूज कर देना है, पार्टिकल्स को बिल्कुल अलग अलग कर देना है, जैसे ये कर रहे हैं। ये फार्मर दिख रहा है आपको, बैल के साथ क्या कर रहे हैं, खेत को प्लो कर रहे हैं, ये प्लोड फील्ड हुआ। तो ये क्या है आपका प्लो, ठीक है, यानी ये जो हिस्सा है इसको बोलते हैं हम बीम। क्या बोलते हैं, बीम, जो बैल की गर्दन के ऊपर रखा जाता है, ये यहाँ रखा हुआ, ठीक है। ये इसका हैंडल हो गया जो यहाँ पे अटैच है, ये प्लो का शेफ्ट हो गया और ये प्लो हो गया आपका, ठीक है। यहाँ पे हैंडल है, ये प्लो शेफ्ट शेयर है, ये प्लो शेफ्ट है। शेयर मतलब जो नुकीला हिस्सा है जो जमीन में एक ब्लेड की तरह काम करता है। क्लियर है? तो ये हो गया आपका प्लो। फिर बात करते हैं रबी। रबी वो क्रॉप्स होती हैं जो ग्रो की जाती हैं। कब? फिर से याद कीजिए हमने क्या किया था, अपने हाथों को रब किया था। कब किया था? जब हमें ठंड लगी थी। यानी rabi crops which are grown in winter season. और विंटर सीजन कब से कब तक है आपका? अक्टूबर टू मार्च। ठीक है, ये मतलब सीजन कैसे डिसाइड है, मतलब इस टाइम बोई जाती हैं और मार्च में काटी जाती हैं। ठीक है, हार्वेस्टिंग होती है मार्च में। रबी क्रॉप्स कौन कौन सी हैं? वीट, ग्राम, पीस, मस्टर्ड और लिनसीड। ये सारे के सारे क्या हैं हमारी रबी क्रॉप्स। ठीक है, ये आप देख सकते हैं रबी क्रॉप्स। क्लियर है? चलिए आगे, सीड्स क्या होते हैं? हमने सिलेक्शन ऑफ सीड्स किया, सीड्स के हमने उगाया, मतलब उसको बोया, ठीक है, मिट्टी के अंदर, तो वो सारी चीजें क्या थी वो हमने कर ली, लेकिन हमने ये तो पढ़ा ही नहीं कि सीड्स क्या है। सीड्स ना वो हार्ड पार्ट होता है बच्चों जिससे एक नया पौधा उगता है। ठीक है, जैसे आप देख सकते हैं यहाँ से जड़ उगनी शुरू हो गई, ये जड़ आ गई इसके अंदर, फिर ऊपर की तरफ स्टेम आ गया, फिर धीरे धीरे ये एक प्लांट बन गया, है ना। तो यानी seed is the small hard part of a plant. क्या होता है, एक छोटा सा हार्ड पार्ट होता है प्लांट का, जिससे क्या होता है, न्यू प्लांट ग्रो करता है, उसे हम क्या बोलते हैं, सीड।
ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। सिलो क्या होता है? सिलो होता है कि कुछ मेटेलिक बीन्स को स्पेशली तैयार किया जाता है ताकि हम स्टोरेज कर सकें ग्रेन्स की लार्ज स्केल पे। ठीक है, जैसे हमने बोरे वगैरह में तो किया था, उसमें कर लेते हैं, लेकिन उसमें क्या होता है, जो ग्रेनरीज हम यूज कर रहे हैं ना, तो वो हम सेक्स यूज करते हैं उसके अंदर, मतलब ये वाले बोरा जो होता है, ठीक है, बड़े बड़े मतलब जूट के या कॉटन के इस तरीके से बने होते हैं, उनके अंदर भरते हैं। वो उसको क्या करते हैं, जो पेस्ट होते हैं या रोडेंट्स होते हैं, मतलब जो हमारे चूहे वगैरह हैं उनको काट देते हैं, और उनके अंदर अगर हल्का सा भी कहीं भी कोई पानी वानी आ जाए तो वो आसानी से अंदर अनाज के अंदर एंटर कर सकता है, तो उसमें जो है खराब होने के चांसेस ज्यादा होते हैं। इसलिए हम ना कुछ मेटेलिक के बीन्स तैयार करते हैं, मतलब बड़ी बड़ी टंकियां बनाई जाती हैं स्पेशली पर्पज से, किस पर्पज से, ताकि हम उसे पेस्ट या इंसेक्ट से या माइक्रो ऑर्गेनिज्म से बचाव कर सकें। तो सिलोज क्या होंगे, specially design big and tall cylindrical structure, और किसके लिए यूज होते हैं, फॉर स्टोरेज ऑफ ग्रेन्स। आप इसको यहीं लिख सकते हो, फॉर स्टोरेज ऑफ ग्रेन्स। ठीक है, ये इतनी होगी आपकी डेफिनेशन। ये हमने एक्स्ट्रा पॉइंट इसलिए ऐड किया था कि क्यों करे जाते हैं ग्रेनरीज में और इनमें क्या फर्क है फिर, तो इसलिए ऐड किया हुआ था। क्लियर है, समझ आ गया होगा। चलिए, सोइंग क्या होता है? सोइंग मतलब स्कैटरिंग ऑफ सीड्स। कहाँ पे स्कैटर करोगे आप उसको, सोइल के अंदर। ठीक है, यानी बीज को उगाना है तो क्या करेंगे हम, बीज को डालना तो पड़ेगा ना मिट्टी में, तो उस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं, सोइंग। मतलब प्रोसेस ऑफ स्कैटरिंग सीड्स या putting seeds in the soil for growing the crop is known as sowing. ठीक है, तो जैसे ये हो रही है, ये मशीन है, ये सीड ड्रिल मशीन है। हम ट्रेडिशनल मेथड भी यूज कर सकते हैं, हमारे हल के ऊपर एक फनल लाइक स्ट्रक्चर लगा के उससे भी कर सकते हैं, लेकिन ये क्या है, सीड ड्रिल। इससे क्या होगा, आपके टाइम की बचत होगी, एफिशिएंसी ज्यादा होगी, प्रोडक्शन ज्यादा होगा। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं और क्या कर सकते हैं। स्टोरेज क्या है? स्टोरेज यानी जो हमें ग्रेन्स मिल गई, ये सिलोज है, ये ग्रेनरीज है, मतलब क्या करा हमने, ग्रेन्स को स्टोर कर लिया, तो उस प्रोसेस को हम क्या बोलेंगे, स्टोरेज। यानी process of storing the crop after they are harvested for later use. मतलब हार्वेस्ट करने के बाद जब हम क्रॉप्स को स्टोर करते हैं या ग्रेन्स को स्टोर करते हैं फर्दर यूज के लिए, मतलब आगे आने वाले टाइम के लिए, ठीक है, जब सीजन चला जाता है तो उसके बाद हम कैसे खाएँगे उस चीज को, तो यानी हम आगे आने वाले टाइम के लिए उसे स्टोर करके रखते हैं, उस प्रोसेस को हम क्या बोलेंगे, स्टोरेज।
Then threshing, threshing क्या होता है कि ग्रेन को चैफ से सेपरेट किया जाता है, ठीक है, मतलब जो हमारा भूसा है उससे अनाज को अलग कर लिया जाता है, उस प्रोसेस को हम क्या बोलेंगे? थ्रेसिंग। कैसे कर सकते हो आप? मैन्युअली भी कर सकते हो, जैसे हाथ में हमने पूरे कुछ प्लांट इकट्ठे किए, हार्वेस्टेड जो प्लांट थे, ठीक है, उनको एक हिस्से में बांध लिया। बांधने के बाद हम क्या करेंगे, एक ड्रम का यूज करें, जैसे ये धान झाड़ रहे हैं ये लोग, ठीक है, धान को उसके मतलब उसके तने को उसके ग्रेन से अलग कर रहे हैं, ठीक है, या फिर उन धान के लिए ये वाली मशीन भी यूज कर सकते हैं, यानी जो तना होता है जिसको आप पराली बोलते हो उसको अलग कर लिया जाता है, किससे? मेन क्रॉप से, मतलब ग्रेन से, या फिर ये थ्रेशर यूज कर सकते हो, ठीक है, ये गेहूं वगैरह में यूज होता है। नेक्स्ट है आपका वीड्स क्या होती हैं। वीड्स क्या होते हैं, मतलब खरपतवार जिसको आप बोलते हो। वीड्स मतलब जो, जो अनवांटेड और अनडिजायरेबल प्लांट होते हैं ना, हमारी मेन क्रॉप के साथ साथ अपने आप ग्रो कर जाते हैं नेचुरली, उनको हम क्या बोलते हैं? वीड्स। यानी अनवांटेड प्लांट्स या फिर वाइल्ड प्लांट जो जंगली पौधे होते हैं, कब ग्रो करते हैं? Grow along with the main crop, जो हमारी मेन क्रॉप के साथ ग्रो कर जाते हैं। कैसे? नेचुरली, ये वर्ड भी आप यूज कर लें, ठीक है, उन्हें हम क्या बोलते हैं? वीड्स। जैसे ये हमारी मेन क्रॉप है, ये गोभी लगा रखी है हमने, ठीक है, इसके साथ आपको कुछ छोटे प्लांट दिखाई दे रहे हैं जो हमने नहीं लगाए हुए, वो अपने आप ग्रो कर जाते हैं। तो क्या करेंगे वो, इनके साथ कंपटीशन करेंगे, इनके हिस्से का उनको न्यूट्रिएंट चाहिए, पानी चाहिए, स्पेस चाहिए, ठीक है, तो उस कंपटीशन से बचाने के लिए या फिर हमारी क्रॉप के प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए हम क्या करते हैं, वीडिंग करते हैं, फिर वीड्स को हटाते हैं, ठीक है। तो वीडिसाइड क्या है? अब उन वीड्स को खत्म करने के लिए अगर हम कोई केमिकल यूज कर रहे हैं तो हम उसे क्या बोलेंगे? वीडिसाइड। मतलब chemicals which are use to kill weeds, जो केमिकल वीड्स को किल करने के लिए यूज होते हैं उन्हें हम क्या बोलेंगे? वीडिसाइड, ठीक है। और वीड्स क्या आपके? अनवांटेड प्लांट, जैसे ये केमिकल का स्प्रे हो रहा है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं विनोइंग क्या होता है। विनोइंग में क्या है, हमने ग्रेन को चैफ से सेपरेट तो किया था, तो ये प्रोसेस क्या हो गई थी हमारी? थ्रेशिंग, है ना, लेकिन फिर भी कुछ हिस्सा उसके अंदर रह जाता है, जिसे हम क्या करते हैं, बाय एक्शन ऑफ विंड से या with the help of wind से अलग करते हैं। उस प्रोसेस को हम क्या बोलते हैं? विनोइंग।
ठीक है, ये हो रहा है आपका जो हैवी ग्रेन है वो आपकी तरफ आएगा और जो चैफ है वो लाइट होता है वो हवा की वजह से दूर चला जाएगा। ठीक है, और आपके पास साफ सुथरा ग्रेन रह जाएगा। क्लियर है? तो ये तो थे आपके कुछ कीवर्ड्स। उसके अलावा हम कुछ टर्म्स देख लेते हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको कुछ पता भी है लेकिन स्पेशली अगर बोला जाए कि इसको डिफाइन करो तो हो सकता है मे बी कोई प्रॉब्लम आ जाए कि आप डिफाइन ना कर पाए। ठीक है, तो चलिए देखते हैं हम उन्हें कैसे डिफाइन करेंगे। कंपोस्ट क्या होता है? हमने अभी जिक्र किया था कि मैन्योर, ह्यूमस, कंपोस्ट क्या है, सब एक ही चीज है। Decayed and decompose plant and animal matter, कि जो एनिमल और प्लांट का जो वेस्ट मैटर है, जो डीके हो गया, गल सड़ गया है, उनका ब्रेकडाउन हो गया है बैक्टीरियल एक्शन से या माइक्रोब की हेल्प से, उसे हम क्या बोलेंगे? कंपोस्ट या फिर मैन्योर। ठीक है, क्लियर है? अब इसी मैन्योर को हम फर्दर डिवाइड कर सकते हैं। एक हम बोल सकते हैं फार्म यार्ड मैन्योर, फिर दूसरा हम बोल सकते हैं ग्रीन मैन्योर। ठीक है, फार्म यार्ड मैन्योर कैसे? जैसे आपने हार्वेस्टिंग की थी, हार्वेस्टिंग हम जब करते हैं ना तो छोटे छोटा कुछ हिस्सा जमीन से जो सटा हुआ है वो नीचे ही रह जाता है। तो जो पार्टली डिकेड फार्म वेस्ट है, ठीक है, अब वो अच्छे से गला सड़ा नहीं है, जैसे आप खेत में पराली छोड़ देते हो, है ना, आपने सुना भी होगा न्यूज में कि पराली जलाने से ना क्या हुआ है, एयर पोल्यूशन बढ़ गया है। तो लोग क्या करते हैं, जो छोटे छोटे हिस्सा रह जाता है जिसे हम ठूठ बोलते हैं, वो क्या करते हैं, उसको जला देते हैं। अगर हम उसे वापस प्लोइंग के टाइम फिर से यूज कर लें तो उससे क्या होगा, हमारे खेत के अंदर क्या होगा, मैन्योर का काम करेगा वो, धीरे धीरे उसका डिकम्पोजिशन हो जाएगा। तो पार्टली डिकेड फार्म वेस्ट जैसे स्ट्रो हो गया या एनिमल ड्रॉपिंग्स हो गई, मतलब जैसे कुछ एनिमल घूमते रहते हैं, है ना, तो क्या करते हैं वहां पे उनका डंग वंग भी जाता है, तो उसको हम क्या बोलेंगे, फार्म यार्ड मैन्योर, मतलब जो डायरेक्ट फार्म में ही तैयार हुआ है। देन ग्रीन मैन्योर कैसे करेंगे, अगर खेत के अंदर, कौन से खेत के, प्लोड फील्ड के अंदर आपने क्या करा, ग्रीन लेग्यूमिनस इंटरक्रॉप लगा दी। कौन सी क्रॉप, इंटरक्रॉप। अब इंटरक्रॉप भी देख लेंगे क्या है, कौन सी यूज किया हमने, ग्रीन लेग्यूमिनस, मतलब कुछ लेग्यूम प्लांट लगाए हैं हमने। लेग्यूम प्लांट कौन से, जिनसे हमें क्या मिलता है, पल्सीज, सीरियल्स, ठीक है, पल्सीज ही मान सकते हो आप जनरली। जैसे हम ले सकते हैं बीन्स हो गया, मटर, पीस हो गया, ये सारे क्या है, लेग्यूमिनस प्लांट है। ठीक है, ये सारे के सारे क्या हैं, लेग्यूमिनस प्लांट है।
तो ये लेग्यूमिनस प्लांट कब करते हैं, यानी दो क्रॉप के बीच में उगाते हैं, मतलब रबी की क्रॉप खरीफ की क्रॉप, है ना, उनके बीच में जब उगाएँगे तो उनको हम क्या बोलेंगे, इंटरक्रॉप। कौन सी? इंटरक्रॉप, मतलब दो क्रॉप के बीच की क्रॉप को क्या बोलेंगे, इंटरक्रॉप। तो इनसे क्या होगा, ये उगा के और हम उसे क्या करते हैं, खेत के अंदर ही उसकी प्लोइंग कर देते हैं, जिससे फिर क्या होगा, सोइल की फर्टिलिटी इंक्रीज हो जाएगी। वो किसका काम करेंगे, वो मैन्योर का काम करेंगे। तो यानी इंटरक्रॉपिंग क्या होगा, अब अभी यही अ क्रॉप सोन और harvested in between kharif and rabi, यानी जो क्रॉप रबी और खरीफ के बीच में उगाई जाती है, जिसको हम जायद क्रॉप भी बोलते हैं, जैद क्रॉप भी बोल सकते हो आप, जैद क्रॉप, ठीक है, या जैद क्रॉप कौन से हो सकते हैं, जैसे वाटरमेलन हो गया और कुकुम्बर हो गया, इस टाइप की क्रॉप जो समर में ग्रो की जाती है। मिक्स्ड क्रॉपिंग क्या है अब, मिक्स्ड या मल्टीपल क्रॉपिंग, यानी जब हम एक साथ कई सारी फसलें उगा लेते हैं, जैसे cultivation of two or more than two crop simultaneously, जैसे हमने क्या करा, एक खेत के कई हिस्से कर दिए और एक हिस्से में हमने फल सब्जियाँ लगा ली, एक हिस्से में हमने गेहूँ उगा लिए, चलो गेहूँ के टाइम की सब्जियाँ ले लेते हैं, जैसे हमने एक हिस्से पे आपकी मटर लगा ली, ठीक है, पीज और गेहूँ रबी की है क्रॉप, एक पे हमने मस्टर्ड ग्रो कर लिया और एक हिस्से पे हमने व्हीट ग्रो कर लिया, तो अगर एक हिस्से पे हमने ग्राम, तो ये चारों अगर हमने एक साथ उगाई हैं तो उसे हम क्या बोलेंगे, मिक्स्ड क्रॉपिंग या फिर मल्टीपल क्रॉपिंग। क्लियर है? देन हम बात करते हैं मिक्स्ड फार्मिंग की। मिक्स्ड फार्मिंग में क्या होगा, क्रॉपिंग में तो क्रॉप को मिक्स कर दिया, फार्मिंग में ये होगा कि आप प्लांट को क्रॉप कर रहे हो, ठीक है, मतलब खेती भी कर रहे हो, साथ साथ लाइव स्टॉक भी कर रहे हो। लाइव स्टॉक मतलब जो एनिमल्स हैं, कैटल्स हैं, उसको भी पाल रहे हो साथ में, ठीक है, उनकी रियरिंग कर रहे हो, तो उसे हम क्या बोलेंगे, मिक्स्ड फार्मिंग। क्लियर है? अब ब्लोसम क्या होता है? ब्लोसम ना ऐसा टाइम होता है जिस टाइम हर पेड़ पे फूल ही फूल नजर आते हैं, ठीक है, रंग बिरंगा सुहावना मौसम हो जाता है, ठीक है, जिसे हम क्या बोलते हैं, वसंत ऋतु, ठीक है, यानी mass of flowers on fruit tree, किसी भी फ्रूट ट्री पे जब फ्लावर्स के पूरे गुच्छे आ जाते हैं उसे हम क्या बोलते हैं, ब्लॉसम। जैसे आपने देखा होगा सरसों पे बहुत सारे फूल आते हैं, है ना, होली के आसपास। क्लियर है? नेक्स्ट हम बात करते हैं ऑफल क्या होता है। ऑफल मतलब कट ऑफ पार्ट है, किसका, किसी भी एनिमल का या किसी प्लांट का कोई भी पार्ट अगर आप काट लेते हो तो उसे हम क्या बोलते हैं, ऑफल। ऑफल जैसे वेस्ट फ्रॉम स्लॉटर्ड एनिमल्स, जैसे मान लो चिकन वगैरह बनाते हैं, है ना, तो उसके जो अंदर पीस मांस होता है उसको हम रख लेते हैं, बाकी जैसे हड्डियां वड्डियां हैं या उसके ऊपर के फर वगैरह जो भी है वो हटा देते हैं, क्लियर है? स्किन वगैरह हटा देते हैं, तो बचा हुआ वेस्ट क्या है? ऑफल हुआ ना। ऐसे ही आप वेजिटेबल्स या फ्रूट्स जो लेते हो, ठीक है, उसका क्या हुआ, मतलब छिलके हम उतार देते हैं, फ्रूट्स के बीज बीज या बीज के चारों ओर का हिस्सा है, उसकी डंडी है, वो सब हम हटा देते हैं, वो किसमें आ जाता है? ऑफल। क्लियर? सिम्बायोसिस, सिम मतलब साझेदारी, बायोसिस मतलब लिविंग ऑर्गेनिज्म की। जब two living organisms mutual benefit के लिए एक साथ रह रहे हो तो उस रिलेशनशिप को हम क्या बोलेंगे? सिम्बायोसिस। क्लियर है? Then honey comb, honey comb मतलब मधुमक्खी का छत्ता, यानी क्या है? बी हाइव मतलब मधुमक्खी जो रहने के लिए यूज करती है, रहने के, रह के क्या करेगी वो, वहाँ पे क्या करेगी? हनी को स्टोर करेगी। तो bee hive use for storing honey by honey bees, उसे हम क्या बोलेंगे? Honey comb. Clear? Livestock क्या होता है? Animals kept for use and profit, जो हम अपने फायदे के लिए एनिमल्स को रखते हैं, जैसे बैलों को बोझा ढोने के लिए, ठीक है। आप, अ, क्या करते हैं घरों में, जैसे भै-, गाय भैंस रखते हैं तो दूध वगैरह के लिए, तो ये सारा क्या है? लाइवस्टॉक। पेट्स क्या है? एनिमल्स केप्ट फॉर प्लेजर, सिर्फ आप अपने शौक के लिए किसी एनिमल को पालते हो, जैसे कुत्तों को रख लेते हैं, कुछ लोग रैबिट रखते हैं, कुछ लोग पैरट रखते हैं, ठीक है। तो अपने शौक के लिए जो एनिमल्स को रियर करते हैं, रियर करते हैं, उसे हम क्या बोलेंगे? पेट्स। एग्रीकल्चर क्या है? कल्टीवेशन ऑफ क्रॉप्स और रियरिंग ऑफ यूजफुल एनिमल्स, मतलब क्या है कि क्रॉप को अगर आप उगा रहे हो वो क्या है? एग्रीकल्चर, ठीक है। पिसीकल्चर क्या है? रियरिंग ऑफ फिश। फिश को अगर आप बहुत पाल रहे हो, मतलब पालने का मतलब ये है कि प्रॉपर केयर करोगे, जिसे आप क्या करेंगे, आप, अ, उससे, उसे बेचकर कुछ ना कुछ आपको फायदा होगा, है ना। तो कैसे आप ध्यान रखेंगे कि आपस में ऐसी दो मछलियाँ ना रखी जाएँ जो आपस में एक दूसरे को खा सकती हैं या फिर एक दूसरे को नुकसान पहुँचा सकती हैं, या फिर उस फिश को कौन सा खाना देना है, वो कैसे इन्वायरमेंट में रहेगी, कितना पानी उसे चाहिएगा, तो ये सारी चीजें आप क्या करते हैं उसके कल्चर में देखते हैं। तो रियरिंग ऑफ फिश क्या है? पिसीकल्चर। ऐसे ही रियरिंग ऑफ अगर हनी बीज कर रहे हैं, हनी बीज को हम एपिस बोलते हैं, तो एपीकल्चर हो जाएगा। और अगर सिल्क हमें चाहिए होता है, सिल्क से हम क्या बनाते हैं? कपड़ा बनाते हैं, है ना। तो ज्यादा प्रोडक्शन करना है तो हमें क्या करने का, सिल्क किससे मिलता है? सिल्क वॉर्म से। और अगर हम उसकी रियरिंग करेंगे तो हम उसे क्या बोलेंगे? सेरीकल्चर। तो रियरिंग ऑफ सिल्क वॉर्म क्या होगा? सेरीकल्चर, ठीक है। और ऐसे ही अगर हम बर्ड्स फॉर फूड, जैसे हम चिकन्स वगैरह या हैंस वगैरह जो रखते हैं, फाउल्स वगैरह जो रखते हैं, उसे हम क्या बोलेंगे? पोल्ट्री। क्या बोलेंगे? Poultry. Rearing of birds for food, उसे हम क्या बोलेंगे? पोल्ट्री, ठीक है। तो ये था बेटा आपका कीवर्ड्स।
अब नेक्स्ट क्लास में हम करेंगे इसकी एक्सरसाइज, अभी के लिए कोई डाउट नहीं होना चाहिए, ठीक है। आप वीडियो को अगर आपको स्लो लग रही हो आप इसकी स्पीड इंक्रीज भी कर सकते हैं, और अगर आपको स्पीड फास्ट लग रही हो तो आपको स्लो भी कर सकते हैं आप उसको, ठीक है। Thank you, have a nice day.